Welcome to future doctors. तो आज हम बात करते हैं टॉप फाइव Books जो आपके NEET Preparation में आपको हेल्प करेगी। फर्स्ट ऑफ ऑल पहला स्वाभाविक सा बात है कि NCERT आएगा। तो NCERT is more enough for Biology preparation, but for Physics and Chemistry NCERT is not enough for theory. तो NCERT में आपको Biology के लिए 11 एंड 12 में पॉइंट टू पॉइंट सब चीज़ आपको उसी से पढ़ना है। उसके अलावा आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने की ज़रूरत है। Then Physics and Chemistry के लिए आपके कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के नोट्स काम आएंगे। सेकेंड आता है बुक NCERT EXAMPLER। NCERT EXAMPLER NCERT की तरफ से दिया गया है, जो कि NCERT बेस्ड पे आपको Physics Chemistry Biology के न्यूमेरिकल्स हो गया, प्लस आपको MCQs हो गया, तो वो आपको सबसे इम्पोर्टेंट है कि वो आपको पहले लगाना है। आप जो बाज़ार में दूसरे कंपनीज के बुक खरीदते हैं फॉर MCQs, सबसे पहला काम क्या करना है, आपको NCERT के ही दिए हुए MCQs लगाने हैं। थर्ड आता है MTG का previous year question topic wise. Topic wise मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक लगाने बैठोगे तो जैसे जैसे आपका टॉपिक कंप्लीट होते जा रहा है वैसे वैसे आप उस क्वेश्चन में आप ये देख सकते हो कि ये क्वेश्चन कितना बार प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। तो MTG इसलिए है, मैं ना MTG मुझे पैसा नहीं दे रहा वैसे इस साइट के लिए, तो MTG इसलिए क्योंकि उसका सॉल्यूशन जो रहता है वो एकदम सटीक रहता है, नो एरर। फोर्थ आता है MTG NCERT At your Fingertips। अब आप जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक लगा लिए, NCERT लगा लिए, तो एक्स्ट्रा बुक अगर आपको लगाना है तो NCERT At your Fingertips, इसके नोट्स भी बहुत तगड़े हैं कि आप NCERT बेस्ड नोट्स इसके पूरे मिल जाएंगे NCERT At your Fingertips में Physics Chemistry के लिए, तो इज मोर इनफ है। उसके अलावा कुछ पढ़ने का वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगा आपको। लेकिन उसके बाद भी अगर आपके पास टाइम बच रहा है तो योर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के जो भी DPP प्रैक्टिस पेपर आपको मिल रहा है, वो ऐसा उन लोग कोचिंग इंस्टीट्यूट करते हैं कि मेरा DPP मेरा नोट्स इज़ मोर इनफ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि वो सब कुछ दे देते हैं। तो आपको ग्रेजुएशन नहीं करना है, आपको NEET का तैयारी करना, तो NEET के लिए सिर्फ और सिर्फ NCERT ही पढ़ना है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फॉर मोर टिप्स।